Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की pick a card reading है और आज हमारा क्वेश्चन ये है कि क्या वो आपसे प्यार करते हैं या नहीं, do they love you और नॉट, कितना प्यार करते हैं आपसे, ये हम जानने की कोशिश करेंगे। ये रिक्वेस्टेड वीडियो था, सो मैंने सोचा कि आज इसी टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो बनाती हूँ। सो, अगर आपको कन्फ्यूजन है, मिक्स्ड मैसेजेस दिए जा रहे हैं, ऐसी कोई भी सिचुएशन है और आप जानना चाहते हैं कि आपके पर्सन ट्रूली आपसे प्यार करते हैं या नहीं, तो ये रीडिंग बिल्कुल आपके लिए है। शुरुआत में मैं हमेशा आप लोगों से कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, thank you so much आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। सो अब हम स्टार्ट करते हैं। ऑप्शन नंबर वन है A to I, option number two है J to R, option number three है एस टू जेड। तीनों में से जहाँ पर आपका नेम इनिशियल आता है या आपके पर्सन का, उसी में आपकी रीडिंग है। बिल्कुल आपने अपनी इंटुइशन से सिलेक्शन करनी है। जिन लोगों को ऑब्जेक्ट से सेलेक्ट करने की आदत है उनके लिए तीन स्टोन्स भी हैं। सो ऑप्शन नंबर वन है ये yellow stone, option number two है ये blue stone, option number three है ये ऑरेंज स्टोन। सो तीनों के टाइम स्टैम्प्स डिस्क्रिप्शन में हैं, स्किप करके आप अपना आंसर देख सकते हैं। अगर आप दो देखना चाह रहे हैं, तीनों पाइल्स देखना चाह रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, जैसे आपका दिल करता है वैसे आपने सिलेक्शन करनी है। मैं स्टार्ट करूंगी ऑप्शन नंबर वन से। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर वन यानी कि ए टू आई सेलेक्ट किया था येलो स्टोन के साथ, ये आपकी रीडिंग होगी और हम देखेंगे कि क्या वो आपसे प्यार करते हैं या नहीं, do they love you और नॉट। सबसे पहले आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी हम देखेंगे। सिक्स कार्ड्स होंगे आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी के लिए। Four, five and six. Okay, so let's start. सबसे पहले है हमारे पास गाइडेंस। सो मे बी आप लोगों को गाइडेंस की ज़रूरत है, आप लोग थोड़ा सा लॉस्ट महसूस कर रहे हैं, मे बी आपके पर्सन ने आपको बहुत ज़्यादा गाइड किया है या आप उनको गाइड करते हैं। सो ये बड़ी अच्छी एनर्जी है गाइडेंस की। नेक्स्ट हमारे पास है ऑलमोस्ट देयर। सो अगर आप कुछ मैनिफेस्ट करना चाह रहे थे और उसके लिए गाइडेंस ले रहे थे, so you are almost there. आप अपनी Destination के बहुत करीब हैं, मैनिफेस्टेशन के बहुत करीब हैं, जो भी आप अचीव करना चाहते थे, हासिल करना चाहते थे, आप उसके बहुत करीब हैं।
सो, यहाँ तक आना आसान नहीं था। <clears throat> इस रास्ते में बहुत पेन थी, बहुत तकलीफ़ से गुजरे हैं आप लोग, बट आपसे ये कहा जा रहा है कि गिव अप मत कीजिए because you are almost there. आप पहुँचने वाले हैं अपनी Destination तक। नेक्स्ट है हमारे पास टावर मोमेंट। सो शायद ये तकलीफ़ टावर मोमेंट की वजह से आई। ये टावर मोमेंट कुछ भी हो सकता है, ब्रेकअप हो सकता है, फाइट हो सकती है, सेपरेशन हो सकती है, बट ये टेम्परेरी है डेफिनेटली। नेक्स्ट है हमारे पास हर्टफुल वर्ड्स। सो शायद आपके पर्सन ने आपसे कुछ ऐसा कहा जिससे आप बहुत ज़्यादा हर्ट हुए। डेफिनेटली हर्टफुल वर्ड्स यहाँ पर आए हैं। और फिर है हमारे पास प्लानिंग। सो शायद आपके पर्सन अब प्लानिंग कर रहे हैं कि वो वापस आपके साथ सुलह करें, आपसे सॉरी कहें, या जो भी हम देखेंगे अभी कार्ड्स में आपसे कितना प्यार है उन्हें। सो यस, प्लानिंग चल रही है कोई ना कोई। मे बी ये प्लानिंग आपके भी जहन में है, आप प्लान कर रहे हैं कि आपको अब फर्दर क्या करना चाहिए इस कनेक्शन में, इस टावर मोमेंट के बाद अब आपको क्या फ़ैसला लेना चाहिए, उसकी प्लानिंग आप कर रहे हैं। सो लेट्स स्टार्ट. आपके पर्सन आपसे कितना प्यार करते हैं। पहले है हमारे पास सिक्स ऑफ पेंटिकल्स, फिर है हमारे पास judgement, two of swords, the fool, five of swords, king of cups, the devil, और फिर लास्ट है हमारे पास स्ट्रेंथ। सो यहाँ पर कैप्रिकॉर्न बहुत स्ट्रॉन्ग है, लियो बहुत स्ट्रॉन्ग है, Libra, Pisces, Cancer, Scorpio add कर लीजिए। सो ये स्टार साइंस हैं। और द फूल मेरे लिए सैजिटेरियस कार्ड है, बट आप अक्वेरियस भी ऐड कर लें। ये स्टार साइंस स्ट्रांगली यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, लेकिन रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। स्टार साइंस को लेकर आपने परेशान नहीं होना है। सो, इस वक्त बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन नज़र आ रही है, काफ़ी लोगों की फ़ाइट हुई है रिसेंटली अपने पर्सन के साथ और यही टावर मोमेंट था। अगर आपको लगता है कि आपकी आपके पर्सन से कोई फ़ाइट नहीं हुई तो फिर ये आपकी रीडिंग नहीं होगी। सो ग्रुप नंबर वन आप लोगों के लिए फ़ाइट डेफिनेटली नज़र आ रही है, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल नज़र आ रही है। आप अपने पर्सन के साथ अभी आ, एक साथ नहीं हैं, आप सेपरेट हैं उनसे किसी ना किसी अंदाज़ में। सो, आपके पर्सन इस वक्त बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हैं और बहुत ज़्यादा परेशान हैं, कोई डिसीजन है जो वो नहीं ले पा रहे हैं। और फिर हमारे पास द डेविल कार्ड आया है। सो ये टॉक्सिसिटी है, कोई ना कोई प्रॉब्लम है उनके इर्द गिर्द जो वो फेस कर रहे हैं और ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आपके पर्सन की एनर्जी कंज्यूम कर रही है। आपके पर्सन बहुत परेशान हैं इस टॉक्सिसिटी की वजह से। मे बी वो बाउंड हैं किसी के साथ अपने फाइनेंसेस की वजह से, किसी मजबूरी की वजह से। डेफिनेटली कोई मजबूरी नज़र आ रही है। मे बी इस वक्त आपके पर्सन को कोई ब्लैकमेल कर रहा है उनकी मजबूरी को देखकर। सो आपके पर्सन बहुत परेशान हैं और वो आ, इस डेविल एनर्जी से बाहर आना चाहते हैं, अपने टाइज़ ख़त्म करना चाहते हैं। ये जो भी टॉक्सिसिटी है वो इससे दूर जाना चाहते हैं। ये जो भी टॉक्सिसिटी प्रॉब्लम उनके साथ अटैच है, वो इससे अटैचमेंट अपनी ख़त्म करना चाहते हैं। सो आजकल वो बहुत ज़्यादा इस बारे में सोच रहे हैं। और I feel कि ये गाइडेंस का कार्ड ख़ास तौर पे आपके पर्सन के लिए था। मे बी आपने भी उन्हें गाइड किया था कुछ चीज़ों के बारे में कि आपको ऐसे नहीं करना चाहिए या कुछ लोगों पर ट्रस्ट नहीं करना चाहिए। मे बी आपने उन्हें गाइड किया था। इस प्रेजेंट टाइम में आपके पर्सन को गाइडेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है बिकॉज़ वो काफ़ी ज़्यादा स्टक नज़र आ रहे हैं एक प्रॉब्लम में और वो डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। लेकिन आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं बिकॉज़ अल्टीमेटली आपके पर्सन डिसीजन ले लेंगे और हमारे पास स्ट्रेंथ कार्ड है उसके आगे। सो I feel कि आपके पर्सन इतनी स्ट्रेंथ अपनी गेन करेंगे और इतना कॉन्फिडेंस उनमें ऑलरेडी है जिसे वो रिकग्नाइज़ करेंगे और फिर वो ख़त्म करेंगे इस थर्ड पार्टी को। आ, ये जो भी टॉक्सिक एनर्जी है इसे अपनी ज़िंदगी से निकालेंगे। अभी वो डिसीजन नहीं ले पा रहे लेकिन वो आज़ाद होना चाहते हैं। उनके जहन में एक बहुत ज़्यादा उलझन है जिसे वो ख़त्म करना चाहते हैं और वो इस उलझन से आज़ाद होना चाहते हैं एंड फाइनली वो होंगे। सो, आपके क्वेश्चन ये था कि क्या वो आपसे प्यार करते हैं या नहीं? यस डेफिनेटली वो आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं क्योंकि हमारे पास है किंग ऑफ कप्स। ये ट्रू जेन्युइन लव का कार्ड है मेरे लिए। सो, ये एक बहुत बड़ी कंफर्मेशन है कि आपके पर्सन आपसे बहुत प्यार करते हैं और आपका ये ताल्लुक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। बट uh, उन्हें बहुत ज़्यादा दुख भी होता है कि वो उतना आपको सपोर्ट नहीं कर पाए, उतना इन्वेस्ट नहीं कर पाए इस कनेक्शन पर, उतनी एनर्जी उतनी अटेंशन आपको नहीं दे पाए जितनी आप डिज़र्व करते थे। बट आ, वो ये सोचते हैं कि अभी उनकी सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं, जिस सिचुएशन में वो स्टक हैं उसकी वजह से वो नहीं कर पा रहे हैं आपके लिए उतना जितना आप डिज़र्व करते हैं। बट वो करना चाहते हैं और वो करेंगे बिकॉज़ उनकी फीलिंग्स आपके लिए बहुत जेन्युइन है, उनकी इंटेंशंस आपके लिए बहुत ज़्यादा ट्रू हैं एंड डेफिनेटली वो आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। सो, अब हम आपके लिए ऑरेकल्स देख लेते हैं। हमारे पास है wisdom, recognition and reward. So उन्हें ऐसा महसूस होता है कि जिस भी सिचुएशन में वो स्टक हैं, जो भी उनके फ्लॉज हैं, जो भी उनके प्रॉब्लम्स हैं ज़िंदगी में, उनके बावजूद आपने उन्हें बहुत ज़्यादा हमेशा एडमायर किया है, हमेशा उनकी पॉजिटिविटी को आपने हाईलाइट किया है, उनमें जो अच्छाइयाँ हैं उनको हाईलाइट किया है और आपके अंदर बहुत विजडम है। सो आपकी एनर्जी से उन्हें बड़ी स्ट्रेंथ मिली है हमेशा, आपने उन्हें बहुत ज़्यादा मोटिवेट किया है हमेशा। सो वो हमेशा आपके साथ बंधे रहना चाहते हैं और आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। उन्हें लगता है कि आप उनका रिवॉर्ड हैं और दे फील कि जितनी अप्रिसिएशन आपने उन्हें दी है, जितना अप्रिशिएट लाइफ में आपने उन्हें किया है, उतना शायद किसी ने नहीं किया। बाकी लोगों के साथ उनकी फ़ाइट बहुत ज़्यादा रहती है, लोग उन्हें अंडरस्टैंड नहीं कर पाते हैं और उनके फ्लॉज उनको गिनवाते रहते हैं, बट आपने ये चीज़ नहीं की। सो आपके साथ ये ताल्लुक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट है, आपके पर्सन ये फील करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास एंगेजमेंट। सो इसको मैं दो तरह से देखती हूँ अगर आप लोग मेरी रीडिंग्स देखते रहते हैं। एक तो लिटरली वो आपके साथ एंगेजमेंट करना चाहते हैं, दूसरा मैसेज ये है कि वो एंगेज ज़्यादा होना चाहते हैं आपके साथ, आपसे बात ज़्यादा करना चाहते हैं, आपको टाइम ज़्यादा देना चाहते हैं।
सो डेफिनेटली आपका जो कनेक्शन है वो नेक्स्ट लेवल पर जाने वाला है। Your love life is ascending to a higher level of commitment. So शायद आपके पर्सन आपसे सॉलिड कमिटमेंट करना चाहते हैं, बात पक्की करना चाहते हैं, आपको बताना चाहते हैं कि वो आपके साथ लॉन्ग टर्म देख रहे हैं। नेक्स्ट है हमारे पास playfulness. To recapture romance, allow your inner youthful spirit of fun to shine. So आपके साथ वो बहुत अच्छा महसूस करते हैं, ये प्लेफुल एनर्जी होती है आपके साथ, लाइट हार्टेड एनर्जी, और वो इन्जॉय करते हैं आपकी कंपनी को, खुश महसूस करते हैं और बहुत दिल से खुश होते हैं जब आपके साथ होते हैं। सो, आपके साथ जो कनेक्शन है वो किसी और के साथ नहीं है, आपके साथ कनेक्शन उनका स्पेशल है, उन्हें खुशी देता है और आप किसी ना किसी अंदाज में उन्हें गाइड भी करते हैं। एंड लास्ट कार्ड है focus on love, look for the good in everyone. So I feel कि ये आपकी तो एनर्जी है ही कि आप लव पर फोकस करते हैं, पॉजिटिविटी पर फोकस करते हैं और हर किसी में अच्छाई ढूंढने की कोशिश करते हैं। और यही वो ख़ास बात जो अभी हम कर रहे थे कि आप अपने पर्सन में हमेशा अच्छाई ढूंढते हैं और हमेशा आपने उनकी अच्छाइयों को हाईलाइट किया है, उनके फ्लॉज नहीं गिनवाए हैं उनको, और यही बात वो आपकी सबसे ज़्यादा एडमायर करते हैं और आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। सो, आपके पर्सन का फोकस भी लव पर है, आपसे वो प्यार करते हैं और ये जो भी टॉक्सिसिटी है इससे वो आज़ाद होना चाहते हैं, निकलना चाहते हैं और आपके साथ इस बॉन्ड को, इस कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हैं। उनका फोकस यही है इस वक्त। एंड I feel के दे नो कि इस टॉक्सिसिटी की वजह से वो फोकस शायद नहीं कर पा रहे थे पिछले कुछ अरसे से या शुरुआत से अब तक ही, क्योंकि ये टॉक्सिसिटी, ये ये प्रॉब्लम उनका चल रहा था। सो, इस प्रॉब्लम से वो ख़ास तौर पर आपके लिए भी निकलना चाहते हैं एंड ऑफ कोर्स अपने लिए भी निकलना चाहते हैं। सो वाओ, अब हम आपके पर्सन की तरफ से आपके लिए चैनल्ड मैसेजेस देख लेते हैं। फोर मैसेजेस होंगे आपके पर्सन की तरफ से आपके लिए। ओके, अगर अभी वो आपसे कुछ कहते तो क्या कहते? Looking forward to meet you. So आपके पर्सन आपसे मिलना चाहते हैं और उन्हें बड़ा इंतज़ार है कि किस दिन वो आपसे मिलेंगे। सो, शायद मिलने के लिए वो बहुत जल्दी आपसे कहने वाले हैं। You are my queen king. Wow, so you are the one for them. आपको वो बिल्कुल एक क्वीन या किंग की तरह ट्रीट करना चाहते हैं। I am addicted to you. So devil का मतलब ये भी हो सकता है कि बड़े ऑब्सेस्ड हैं आपके बारे में, लेकिन not in a bad sense. उन्हें आपके प्यार की आदत हो गई है, ज़रूरत भी है आपकी, और बिल्कुल ऐसे जैसे एडिक्शन हो गई है आपकी। And next, I don't feel good enough. So कभी कभार उन्हें लगता है कि they are not good enough, वो डिज़र्व नहीं करते हैं आपको। समटाइम्स उन्हें ये फीलिंग आती है और ये भी वो आपसे कहना चाहते हैं। सो, अब हम आपके लिए दो सॉन्ग्स देख लेते हैं, इनमें आपके लिए कोई एक्स्ट्रा मैसेज हो सकता है।
ये दो सॉन्ग्स आप इस रीडिंग के बाद सुनिएगा। सो, पहला सॉन्ग हमारे पास है तुम्हें जितना भुलाते हैं तुम उतने ही याद आते हो। जिस मोड़ पे हम जाते हैं तुम सामने आ ही जाते हो। सो, शायद आप लोगों का ब्रेकअप हुआ हुआ है और आपके पर्सन ने आपको भुलाने की कोशिश भी की बट वो नहीं भुला पाए और वो नहीं भुलाना चाहते। ज़रा तस्वीर से तू निकल के सामने आ मेरी महबूबा। सो आई फील कि वो आपकी पिक्चर्स को देखते हैं, आपकी पिक्चर्स हैं उनके पास और उन्होंने आप पर गिव अप नहीं किया है। सो बड़ा क्लियर हो गया। They absolutely love you. आपके क्वेश्चन का आंसर तो हमें शुरुआत में ही मिल गया था। अब हम आपके येस और नो क्वेश्चन पर आ जाते हैं। आप फोकस कीजिएगा अपने येस और नो क्वेश्चन पर और हम देखेंगे कि आपका आंसर क्या है। सो, हमारे पास है नो, येस, येस। आपका आंसर येस है। जो भी आपने क्वेश्चन किया था, योर आंसर इज़ येस। अब हम आपके लिए लेटर्स और नंबर्स देख लेते हैं। आपका नेम इनिशियल, आपके पर्सन का नेम इनिशियल, किसी का पूरा नाम भी आ जाएगा, life path number, house number, कुछ भी इस तरह से आप देख लीजिएगा आपसे कैसे रेजोनेट करते हैं। सो, हमारे पास है Q C W G eight U H four four C Q Z C O, zero भी कह सकते हैं आप इसको। Number three N F zero O भी कह सकते हैं आप इसको। E H T L P M, pilot, I don't know, P L T को देखा तो पायलट जहन में आया, मे बी कोई पायलट हो सकता है। Triple one V Q O P H E I K X G L. So ये आप लोगों के लेटर्स और नंबर्स हैं। आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं ये आपसे कैसे रेजोनेट करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी ग्रुप नंबर वन। कुछ भी आपको पसंद आया, रेजोनेट किया, मुझे आपने ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर टू यानी कि जे टू आर सेलेक्ट किया था ब्लू स्टोन के साथ, ये आप लोगों की रीडिंग होगी और हम देखेंगे कि आपके पर्सन आपसे प्यार करते हैं या नहीं। सो, सबसे पहले हम आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी देखेंगे। सिक्स कार्ड्स होंगे आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी के लिए। Three, four, five and six. Okay, so सबसे पहले हमारे पास है गिफ्ट। सो मे बी आपने अपने पर्सन को कोई गिफ्ट दिया या वो आपको कोई गिफ्ट देना चाहते हैं। मे बी आपको लगा कि ये यूनिवर्स की तरफ से ये कनेक्शन आपके लिए एक गिफ्ट है। सो डेफिनेटली आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कोई गिफ्ट आपकी तरफ आ रहा है। वेटिंग गेम, सो शायद आप बहुत इंतज़ार कर रहे हैं अपने पर्सन के टेक्स्ट का या कॉल का, but there is something about time, waiting की एनर्जी है, आप लोग इंतज़ार कर रहे हैं। नेक्स्ट है हमारे पास स्टार्ट ओवर। सो मे बी आपका ब्रेकअप हुआ, सेपरेशन हुई और आप चाहते हैं कि एक नई शुरुआत हो आपकी आपके पर्सन के साथ। देन हमारे पास है ट्रस्ट। सो किसी को ट्रस्ट इश्यूज़ हो सकते हैं, मे बी आपके पर्सन को ट्रस्ट इश्यूज़ हैं, बट शायद आप कोशिश कर रहे हैं कि आप अपनी सिचुएशन पर ट्रस्ट करें कि ये बहुत अच्छे से अनफोल्ड होगी। फिर है हमारे पास फेक। सो शायद कोई फेक फ्रेंड है जो आप लोगों की मिसअंडरस्टैंडिंग्स पैदा कर रहा है, या फिर आपको महसूस होता है कि आपके पर्सन बहुत फेक करते हैं आपके सामने, अपनी ट्रू फीलिंग्स नहीं ज़ाहिर करते हैं। और आखिर में हमारे पास है इंटरनेट। सो इंटरनेट से शायद आप लोगों का कनेक्शन बना, इंटरनेट का कोई ख़ास ताल्लुक है, मे बी आपका सारा बिज़नेस, आपका काम इंटरनेट पर होता है, या फिर आपके पर्सन का ऑनलाइन होता है इंटरनेट पे सारा काम। सो ये कुछ मैसेजेस आए हैं। अब हम देखते हैं कि आपके पर्सन आपके लिए फ़ील कैसा करते हैं, आपसे प्यार करते हैं या नहीं। सो सबसे पहले हमारे पास है ace of swords, the hierophant, the emperor, nine of cups, the world, nine of pentacles. So nine nine किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है। Ace of cups, And then four of cups. So हमारे पास पाइसीज, कैंसर, स्कॉर्पियो है, टॉरस है, लिब्रा है और एरीज। बहुत स्ट्रॉन्ग हैं ये स्टार साइंस, लेकिन रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। वैसे तो सारे ही स्टार साइंस यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, बट जो स्ट्रॉन्ग थे वो भी मैंने आपको बता दिए। सो, आपके क्वेश्चन का आंसर राइट अवे येस है। आपके पर्सन आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। कुछ लोगों के लिए ये लग रहा है कि ये नया कनेक्शन है, बिकॉज हमारे पास दो एसेस हैं। सो ये इंडिकेशन है कि ये आप लोगों का कनेक्शन अभी नया है, इसे अभी आपने एक्सप्लोर करना है, अभी बहुत कुछ आपने देखना है इस कनेक्शन में। इवन के एक दूसरे को अभी आपने अच्छे से जाना भी नहीं है, आप एक दूसरे को बहुत अच्छे से और जानेंगे। सो, हमारे पास एम्परर का कार्ड आया, ट्रस्ट का कार्ड आया। सो आई फील कि डेफिनेटली आपके पर्सन को कोई यहाँ पर ट्रस्ट इश्यूज़ हैं या फिर कंट्रोल इश्यूज़ हैं। ट्रस्ट इशू की वजह से ही वो सिचुएशंस को, फीलिंग्स को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं और फेक करते हैं। डेफिनेटली मुझे ये वाइब्स आ रही हैं कि आपके पर्सन बहुत ज़्यादा अपने इमोशंस, अपनी फीलिंग्स शो नहीं करवाते हैं और ये एक मेजर प्रॉब्लम है। समटाइम्स वो आपके साथ बहुत अच्छा बिहेव करते भी हैं, बट समटाइम्स नहीं करते हैं। सो अपनी डीप डीप फीलिंग्स को वो अल्फाज नहीं दे पाते हैं, वो नहीं आप आपसे कम्युनिकेट उस तरह से कर पाते जिस तरह से आप चाहते हैं कि वो अपने इमोशंस, अपनी फीलिंग्स आपके साथ शेयर करें। बट उनका प्यार आपके लिए बहुत जेन्युइन और ट्रू है। वो चाहते हैं कि आप उनका इंतज़ार करें। दे फील कि वो आपके साथ लॉन्ग टर्म चलना चाहते हैं, लेकिन उसके लिए आप दोनों को इंतज़ार करना होगा। मे बी आपके पर्सन इस वक्त काम कर रहे हैं अपनी ग्रोथ पर, अपनी ज़िंदगी पर और अपनी वेलबींग पर फोकस कर रहे हैं। एंड आई ऑल्सो फील कि वो आपके भी वेल विशर हैं और वो चाहते हैं कि आप भी ज़िंदगी में कामयाब हों, ग्रो करें ज़्यादा से ज़्यादा। और वो आपको बिल्कुल एक अबंडेंट इंसान के तौर पर देखते हैं। दे फील कि आप बहुत अबंडेंट हैं, आप बहुत अच्छे हैं, um, आप इंडिपेंडेंट हैं और आप बहुत जेनरस हैं प्यार के मामले में। सो, आपके पर्सन ने आपकी इन सारी चीज़ों को बहुत एडमायर करते हैं, लेकिन वो आपको बता नहीं पाते। और हमारे पास ये नाइन ऑफ कप्स है जो कि हमें स्ट्रेट अवे बता रहा है कि आप उनकी विश फुलफिलमेंट हैं, बट समटाइम्स उन्हें ऐसा लगता है कि शायद वो अपनी ये विश गवा चुके हैं या ये अपॉर्चुनिटी आपके साथ गवा चुके हैं। आ, शायद उनको ऐसा लगता है कि वो गवा देंगे अगर टाइम से कुछ ना हो सका, बट दे फील कि यहाँ पर टाइम जो है ये बहुत ज़्यादा रोल प्ले कर रहा है। आपके पर्सन को लगता है कि अभी टाइम, राइट टाइम नहीं हुआ है आप लोगों के यूनियन का, कमिटमेंट का, व्हाटएवर जहाँ पर भी आपका कनेक्शन है इस वक्त। सो, वो वेट कर रहे हैं राइट टाइम का, बट उनके दिल में एक डर सा है कि वो राइट टाइम आने तक कहीं वो ये अपॉर्चुनिटी आपके साथ मिस ना कर दें, बिकॉज़ आप एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी हैं, आप उनकी ड्रीम कम ट्रू हैं डेफिनेटली, क्योंकि हमारे पास नाइन ऑफ कप्स है, आप उन्हें फुलफ़िल करते हैं इमोशनली uh, भी, आप उन्हें सपोर्ट करते हैं, आप अंडरस्टैंडिंग भी हैं। So they really love you, they want to communicate, आपसे कमिट भी करना चाहते हैं। और ये कनेक्शन बहुत स्पिरिचुअल है क्योंकि हमारे पास द हेरोफेंट का कार्ड भी है। सो, अब हम आपके लिए ऑरेकल्स देख लेते हैं। हमारे पास है ट्रायम्फ, फिर हमारे पास शेडो। सो, वो बहुत इमेजिन करते हैं आपके साथ सक्सेस, वो सोचते हैं कि आप लोगों को सक्सेस मिलेगी इस कनेक्शन में, और ये बात वो आपसे छुपाते हैं, आपको बताते नहीं हैं कि वो कितनी लॉन्ग टर्म की प्लानिंग करते हैं आपको लेकर, किस तरह से फैंटेसाइज करते हैं आपको लेकर, वो ये बात आपसे शेयर नहीं करते हैं, बट वो ये सब कुछ सोचते हैं आपके बारे में। आई ऑल्सो फील कि आपके पर्सन इस कनेक्शन के लिए ऑल आउट जाने को रेडी हैं, वो फाइट करना चाहते हैं इस कनेक्शन के लिए। वाओ, हमारे पास कार्ड आ गया getting to know each other. So यही वाइब आ रही थी कि अभी ये कनेक्शन नया है, मे बी एक साल हुआ है या दो साल हुए हैं। सो ये कनेक्शन थोड़ा नया है, आप दोनों एक दूसरे को अभी जान रहे हैं, आप दोनों ने अभी तक एक दूसरे को अपनी इनर मोस्ट सेल्फ्स के बारे में नहीं बताया है, बिकॉज इस पर आ रहा है as you reveal your inner most selves to each other your bond deepens. So जब आप लोग शेयरिंग करेंगे बहुत ज़्यादा तो आप लोगों का बॉन्ड और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा। बट आपके पर्सन आहिस्ता आहिस्ता ओपन अप होने वाले लोगों में से हैं। अगर इन्हें फोर्स किया जाएगा तो ये ओपन अप नहीं होंगे, ये और पीछे पीछे भागेंगे। अगर आप थोड़ा सा लेट गो कर देंगे और उन्हें फोर्स नहीं करेंगे तो फिर डेफिनेटली वो ओपन अप होंगे। नेक्स्ट है हमारे पास keep an open mind. Your soulmate may differ from your usual type and expectations. So आपसे ही कहा जा रहा है कीप एन ओपन माइंड। आपके पर्सन भी कोशिश कर रहे हैं कि वो एक ओपन माइंड रखें क्योंकि आप दोनों एक दूसरे से डिफरेंट हैं। आपके पर्सन थोड़ा कंट्रोल में रहना चाहते हैं, इमोशंस को कंट्रोल करते हैं, ट्रस्ट इश्यूज भी होते हैं उन्हें, बट आप ऑल आउट जाने वालों में से हैं, आप जेनरस हैं, आपका प्यार, आपकी हर चीज़ बहुत क्लियर होती है, आपकी इंटेंशंस क्लियर होती हैं। सो इस बारे में आपसे ये दोनों से ये कहा जा रहा है कि आप दोनों को अपना माइंड जो है वो ओपन रखना होगा, बिकॉज़ ज़रूरी नहीं है कि आपका सोलमेट बिल्कुल आपकी तरह का हो। सो लास्ट है हमारे पास turn on your heart light, reflect on a time when you experienced love. So I feel कि इस प्रेजेंट टाइम में आपके पर्सन उस वक्त पर रिफ्लेक्ट कर रहे हैं जिस वक्त आपने एक साथ बहुत अच्छी मेमोरीज़ बनाई। आपके पर्सन उस वक्त को याद करते हैं जब वो अलोन होते हैं कि आप उनका कैसे ख्याल रखते हैं, आप दोनों जब एक साथ होते हैं तो कितने खुश होते हैं और कितनी अच्छी वो वाइब होती है, वो एनर्जी होती है जब आप <clears throat> एक साथ होते हैं। सो, इस प्रेजेंट टाइम में आपके पर्सन रिफ्लेक्ट कर रहे हैं मेमोरीज़ पर जो आपकी उनके साथ हैं। वो डेफिनेटली आपको इस वक्त बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं और सैड भी लग रहे हैं थोड़े से बिकॉज़ ये फोर ऑफ कप्स जो यहाँ पर नज़र आ रहा है आई फील कि आपके पर्सन इस वक्त सेटिस्फाई नहीं है हैप्पी नहीं है because they really want you लेकिन वो आपको बता भी नहीं रहे कि दे वांट यू बट उनके दिल में बहुत ज़्यादा आपके लिए प्यार है और आपके लिए पैशन है और ख्वाहिश है कि आपके वो साथ रहें। सो, अब हम आपके लिए चैनल्ड मैसेजेस देख लेते हैं। फोर चैनल्ड मैसेजेस होंगे आज। अगर अभी आपके पर्सन आपसे कुछ कहते तो क्या कहते? सो, पहला मैसेज है I regret my past actions. So past में शायद आपके पर्सन ने आपको हर्ट किया या वो ओपन नहीं थे इस कनेक्शन के लिए, जो भी हुआ, जिस भी तरह से आप हर्ट हुए, आपके पर्सन को बड़ा दुख है, पछतावा है कि उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। Can't sleep at night. So अगर आप लोग सेपरेशन में हैं, आपके पर्सन को नींद नहीं आती है, वो आपसे ही कहना चाहते हैं कि उन्हें बड़ा पछतावा है जो कुछ भी हुआ हम लोगों के दरमियान, और वो रात को जागते रहते हैं और सोचते रहते हैं आपके बारे में। I need to be alone for a while. So आपके पर्सन को थोड़ी स्पेस चाहिए, वो आपसे ही कहना चाहते हैं कि वो थोड़ा अकेला रहना चाहते हैं ताकि वो अपनी थॉट्स को गैदर करें, ताकि वो समझें कि उन्हें ज़िंदगी में किस डायरेक्शन में जाना है और उन्होंने ज़िंदगी में क्या करना है आगे। और फिर है हमारे पास I made a huge mistake. So यहाँ पर बहुत ज़्यादा ये वाइब है कि आपके पर्सन ने कुछ कहा, कुछ किया ऐसा जिसने आपको बहुत हर्ट किया एंड दे फील कि उनसे बहुत बड़ी गलती हुई है। They made a huge mistake. अब हम आपके लिए दो सॉन्ग्स देख लेते हैं, इनमें आपके लिए कोई एक्स्ट्रा मैसेज हो सकता है। ये दो सॉन्ग्स आप इस रीडिंग के बाद सुनिएगा। ओके, सो हमारे पास है लंबी जुदाई, चार दिन आधा प्यार और अब्बा बड़ी लंबी जुदाई। सो शायद आप लोगों की लड़ाई हुए हुए काफ़ी टाइम हो गया या मिले हुए काफ़ी टाइम हो गया है आपको उनसे, और हर लम्हा ऐसे लगता है कि जैसे बहुत बड़ा है, साल की तरह है। मे बी कुछ लोगों को बहुत अरसा हो गया, कुछ की रिसेंटली लड़ाई हुई, बट डेफिनेटली आपको फीलिंग ऐसी ही आती है कि ये टाइम पीरियड बहुत ज़्यादा लंबा हो गया है। ले जा ले जा रे महकी रात में चुरा के सारे रंग ले जा। सो ये बड़ा अच्छा सॉन्ग है। सो ये दो सॉन्ग्स हैं आप लोगों के। अब हम आपके येस और नो क्वेश्चन पर आ जाते हैं। आप फोकस कीजिएगा अपने क्वेश्चन पे और हम देखेंगे कि आपका आंसर क्या है।
हमारे पास है येस, येस, नो। सो आपका आंसर येस है। जो भी आपने क्वेश्चन किया था, योर आंसर इज़ येस। अब हम आपके लिए लेटर्स और नंबर्स देख लेते हैं। आपका नेम इनिशियल, आपके पर्सन का नेम इनिशियल, किसी का पूरा नाम भी आ सकता है, life path number, house number, car number, कुछ भी <clears throat> इस तरह से। ओके, सो हमारे पास है Z, J, K, M, number 4, H, G, G, 0, आप इसे ओ भी कह सकते हैं, 999, B, G, F, L, F, number 6, C, P, Q, O, 0 भी, 444, U, X, then we have F, 777। So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए आपसे कैसे रेजोनेट करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी ग्रुप नंबर 2। कुछ भी आपको पसंद आया, हेल्पफुल रहा, मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर 3 यानी कि एस टू जेड सेलेक्ट किया था ऑरेंज स्टोन के साथ, ये आपकी रीडिंग होगी और हम देखेंगे कि आपके पर्सन आपसे प्यार करते हैं या नहीं करते हैं। सो सबसे पहले आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी होगी। 6 कार्ड्स होंगे आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी के लिए। ओके, सो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारे पास emotions. So definitely emotions are running high. इसका ये मतलब है आप काफ़ी सेंसिटिव हुए हुए हैं, एनर्जी से फील कर रहे हैं बहुत ज़्यादा छोटी-छोटी बातों को। फियर्स, थोड़ा सा इनसिक्योर भी हो रहे हैं, फियर सराउंड कर रहा है आप लोगों को, डर है अपने पर्सन को खोने का या उनसे दूर जाने का। आपके पर्सन को भी शायद कोई फियर है। फिर है हमारे पास साइंस। आपको बहुत से साइंस और सिंक्रोनिसिटीज़ नज़र आ रही हैं और आप समझना चाहते हैं कि इन साइंस का क्या मतलब है। सो ये साइंस आपको कुछ ना कुछ गाइड कर रहे हैं। आपकी इंट्यूशन भी बहुत स्ट्रांग है, सो कनेक्टेड रहिए और अपनी इंटुइशन जो आपकी डायरेक्शन आपको दे रही है उस पर आप बिल्कुल अमल करें। डिवाइन टाइमिंग, सो आपको ये बताया जा रहा है कि हर चीज़ डिवाइन टाइम के मुताबिक हो रही है। अगर आप ये सोचते हैं कि टाइम गुजर रहा है, गुजर जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। हर चीज़ डिवाइन टाइम में जैसे होनी चाहिए वैसे ही हो रही है। सो कभी मत ये सोचिएगा कि आपकी ज़िंदगी का टाइम वेस्ट हो गया। हर गुजरने वाला वक्त कुछ सिखा कर जाता है। देन हमारे पास है स्टक। सो शायद आप लोग स्टक हैं, अभी प्रोग्रेस नहीं हो रही है कोई भी आप लोगों की सिचुएशन में। और फिर है हमारे पास इंटीमेसी। सो डेफिनेटली आपके पर्सन क्रेव कर रहे हैं इंटीमेसी, आप भी क्रेव कर रहे हैं। आ, और ये इंटीमेसी सोल की भी है जिसे आप क्रेव कर रहे हैं। Heart to heart conversation, soul to soul बात करना, इसको भी आप बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। सो लेट्स स्टार्ट कि आपके पर्सन आपसे प्यार करते हैं या नहीं। सो, पहला है हमारे पास seven of cups, ten of swords, eight of pentacles, justice, the lovers, nine of swords, the empress, six of swords. So यहाँ पर जेमिनाई है, लिब्रा है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, ये स्टार साइंस हैं। लेकिन रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों की एंडिंग हुई है, आप लोगों का ब्रेकअप हुआ है, बट बहुत पेनफुल सिचुएशन से आप लोग गुजरे हैं और शायद स्टिल अभी उसी फेज़ में हैं जिसमें आप स्टक हैं। बहुत तकलीफ़ है, बहुत परेशानी है, एंग्जाइटी है, समझ नहीं आ रहा कहाँ जा रहा है ये कनेक्शन, कहाँ नहीं जा रहा। और इक्वली आपके पर्सन की भी वही सिचुएशन है। आपके पर्सन भी इस वक्त बहुत परेशान है एंड I feel कि आप लोगों के कनेक्शन में कुछ मेजर हुआ है। अगर आपको लगता है कि ये आपकी एनर्जी नहीं तो फिर आप कोई और पाइल सेलेक्ट कर लीजिएगा, बट I feel कि कुछ बहुत मेजर हुआ है आप लोगों के कनेक्शन में और आपको ये महसूस होता है कि आपके पर्सन आपसे बिल्कुल भी प्यार नहीं करते हैं। You feel कि उन्हें आपसे कोई लगाव नहीं, आपकी कोई परवाह नहीं और इसीलिए उन्होंने आपको इतना ज़्यादा हर्ट किया है। Because I do see with the seven of cups और द लवर्स, मुझे लगता है कि आपके पर्सन की ज़िंदगी में कोई और चॉइस भी थी और ज़रूरी नहीं कि ये आपके पर्सन चॉइस देख रहे हों, ये उनके घर वालों की चॉइस हो सकती है और उन्हें चूज़ करना था आप में या अपने घर वालों में से किसी एक की बात माननी थी। एंड I feel कि उन्होंने डिसीजन ये लिया कि उन्होंने अपने घर वालों की बात सुनी और उसने फिर आपको बहुत हर्ट किया। इस सारी सिचुएशन ने बहुत ज़्यादा आपको तकलीफ़ हुई डेफिनेटली, बट आपके पर्सन को अपनी गलती का बहुत एहसास हो रहा है और बहुत सैड हैं। वो बिल्कुल सिंगल हैं, किसी के साथ वो इस वक्त नहीं है, कन्फ्यूजन है एंड they know कि उन्होंने आपके साथ बहुत अनफेयर किया है, कुछ बहुत अनफेयर उन्होंने आपके साथ किया है और लिटरली आप लोगों को जस्टिस चाहिए। आप कहते हैं कि अब कारमा किधर है, राइट? सो, आपके पर्सन आपके साथ पीस बनाना चाहते हैं। इस वक्त आ, वो यही सोच रहे हैं कि वो इस पार्टनरशिप पर काम करना चाहते हैं। सो, आपके क्वेश्चन का आंसर तो यस है कि आपके पर्सन आपसे प्यार करते हैं, बट दे फील कि उनके अंदर इतनी पावर नहीं है, उनके अंदर इतनी करेज नहीं है कि वो आगे बढ़कर इस प्यार के लिए कोई एक्शन ले सकें या इसके लिए स्टैंड ले सकें। यू नो कि हर इंसान की ज़िंदगी में प्यार की डेफिनेशन डिफरेंट होती है। सो, इसका ये मतलब नहीं है कि वो आपसे प्यार नहीं करते हैं, बट यस, जिस तरह से, जिस नज़रिए से वो प्यार को देखते हैं वो आपके नज़रिए से बहुत डिफरेंट है। सो, वो प्यार आपसे करते हैं लेकिन दे फील कि उनके पास इतनी पावर नहीं है या इतनी करेज नहीं है कि वो आपको जस्टिस दे सकें, वो आपके साथ फेयर कर सकें, वो आपसे कमिट कर सकें। यू नो कि इस वक्त आप लोग एक कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन में नज़र आ रहे हैं, बट डेफिनेटली आपके पर्सन आपसे प्यार करते हैं। सो, वो भी बहुत ज़्यादा परेशान है, एंग्जाइटी उन्हें भी है और they see you as this empress. इसको हम नहीं भूल सकते, चाहे आप मेल हो या फीमेल, लेकिन आप ये एम्प्रेस हैं और आपके पर्सन की एनर्जी अभी बहुत इमेच्योर कह लीजिए। उन्हें ऐसा लगता है कि वो इस एम्प्रेस के लिए स्टैंड नहीं ले सकते हैं, बिकॉज़ ये एम्प्रेस ऑलराउंडर है, एम्प्रेस बहुत पावरफुल है जो कि आप हैं, एंड दे फील कि वो आपको डिज़र्व नहीं करते, वो आपके लिए फ़ाइट नहीं कर पा रहे, वो कुछ भी नहीं कर पा रहे। एंड आपको ये महसूस होता है कि वो डरपोक हैं, वो बड़े कावर्ड हैं, कि वो कोई एक्शन नहीं ले रहे, कुछ भी नहीं कर रहे। सो, हमारे पास है sacral chakra, rejoice and celebration, फिर है हमारे पास वेडिंग। कुछ लोगों के लिए आई फील कि आपके पर्सन की शादी हो चुकी है या वो इंगेज हो चुके हैं या वो ऑलरेडी मैरिड हैं। ये स्पेसिफिक मैसेजेस थे, सबके लिए नहीं होंगे। फिर है हमारे पास अट्रैक्शन और यस, पहले हम इन्हीं पे बात कर लेते हैं। अगेन uh, मुझे यही एनर्जी महसूस हो रही है कि जैसे आपके पर्सन थोड़े इमेच्योर हैं, सेलिब्रेट करना, दोस्तों में रहना, सीरियस uh, चीज़ों के बारे में ना सोचना, एक्शन ना लेना, ज़िम्मेदारी ना लेना अपने लफ्ज़ों की, अपने एक्शंस की, इस तरह की उनकी थोड़ी सी आदतें हैं, चाहे वो मेल हैं या फीमेल, बट वो सीरियसली अभी इस प्रेजेंट टाइम में इस कनेक्शन को नहीं ले रहे। उन्हें ये ज़रूर पता है कि वो आपको खो सकते हैं, उन्हें दुख भी है, पछतावा भी है, बट फिर भी वो सीरियसनेस को नहीं समझ रहे हैं सारी सिचुएशन की। और जो आप डिज़र्व करते हैं और आप अपनी ज़िंदगी के जिस पॉइंट पर हैं जहाँ पर आपको पार्टनर चाहिए और आप सेटल डाउन होने के लिए रेडी दिखाई दे रहे हैं, आपके पर्सन उस तरह से सीरियसली नहीं ले रहे हैं कमिटमेंट को, फैमिली बनाने को।
बट येस, उनके दिल में आपके लिए डिज़ायर है, क्योंकि ये वेडिंग का card, sacral chakra, passion, love, intimacy, वो सब क्रेव करते हैं, वो फैंटेसाइज भी करते हैं। बहुत अट्रैक्शन और पैशन है आपके लिए, प्यार भी है बट पैशन और अट्रैक्शन ज़्यादा है यहाँ पर। सो, अभी वो इस अट्रैक्शन और पैशन में ही आगे की तरफ जाना चाहते हैं, you know go with the flow की एनर्जी में है आपके पर्सन, और कोई एक्शन अभी नहीं लेना चाहते हैं। बट येस, वो पीस बनाना चाहते हैं, आपके साथ सुलह करना चाहते हैं अगर तो सेपरेशन हुई हुई है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए कोई प्लानिंग नहीं है उनके जहन में। बट येस, उनके दिल में फीलिंग्स हैं। सो लास्ट कार्ड है हमारे पास, be in the present and dream of the future. Amazing, when we dream everything is possible. So आप ख्वाब सजाते रहा करें और आपके ख्वाब हकीकत हो जाएंगे। एक तो ये बात बहुत ज़्यादा यहाँ पर क्लियर हो गई है, बट ये जो कार्ड है be in the present and dream of the future, I feel कि आपके पर्सन इसी एनर्जी में है कि वो प्रेजेंट एंजॉय करना चाहते हैं, अपना प्रेजेंट आपके साथ अच्छा रखना चाहते हैं, फ्यूचर की, अ, परवाह नहीं करना चाहते हैं, बिकॉज दे फील के फ्यूचर का किसी को नहीं पता है। वो ड्रीम ज़रूर करते हैं, फैंटेसाइज ज़रूर करते हैं आपके साथ फ्यूचर, शादी इवन आपके साथ फैंटेसाइज करते हैं, बट उसके लिए कोई सॉलिड प्लान अभी उन्होंने नहीं बनाया है। लेकिन येस, इस प्रेजेंट मोमेंट में वो आपके साथ चेरिश करना चाहते हैं, जो मेमोरीज़ वो बना रहे हैं, जो वक्त वो बिताते हैं आपके साथ, उसे ट्रेजर करना चाहते हैं। सो, अब हम आपके पर्सन की तरफ से आपके लिए चैनल्ड मैसेजेस देख लेते हैं। अगर अभी वो आपसे कुछ कहना चाहते तो क्या कहते। फोर मैसेजेस हम लेंगे आज। सो फर्स्ट है I want to be authentic. So आपके पर्सन को पता है कि उन्हें ऑथेंटिक होना चाहिए, ऑनेस्ट होना चाहिए, अपनी ज़िंदगी के बारे में, आने वाले वक्त के बारे में उन्हें सच्चाई आपको बतानी चाहिए। सो वो कोशिश कर रहे हैं कि वो ऑथेंटिक हों आपके साथ, सच बोलें आपके साथ। I want to reach out and I will. So ये बड़ा अच्छा मैसेज आया है। अगर आप नो कॉन्टैक्ट में हैं तो आपके पर्सन आपको कॉन्टैक्ट करेंगे बहुत जल्दी, वो आपसे ये कह रहे हैं। We are too different. So आप दोनों बहुत डिफरेंट हैं, वो आपसे ये भी कहना चाहते हैं, यस। और लास्ट है हमारे पास will you forgive me. So जो कुछ भी उन्हें की, उन्होंने किया वो आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं। वो पूछ रहे हैं कि क्या आप उन्हें माफ़ कर पाएंगे, क्या आप उन्हें माफ़ कर सकते हैं या नहीं। ये उनका क्वेश्चन है आपके लिए। सो, अब हम आपके लिए दो सॉन्ग्स देख लेते हैं, इनमें आपके लिए कोई एक्स्ट्रा मैसेज हो सकता है।
Okay, so ये दो सॉन्ग्स होंगे आपके। सो फर्स्ट हमारे पास है एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है, ज़िंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। नेक्स्ट है हमारे पास बिछड़न, तू बिछड़न बिछड़न कहंदी ए, बिछड़े तो जीना पाएंगे। सो ये आपके पर्सन की फीलिंग हो सकती है और शायद आपकी भी है। सो ये आपके दो सॉन्ग्स थे। अब हम आपके येस और नो क्वेश्चन पर आ जाते हैं। <clears throat> आप फोकस कीजिएगा अपने क्वेश्चन पर और हम देखेंगे कि आपका आंसर क्या है। हमारे पास है नो, नो, यस। सो आपका आंसर नो है। जो भी आपने क्वेश्चन किया था, योर आंसर इज़ नो। अब हम आपके लिए लेटर्स और नंबर्स देख लेते हैं। आपका नेम इनिशियल, आपके पर्सन का, किसी का पूरा नाम भी बन सकता है, life path number, house number. So हमारे पास है nine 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 five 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 W eight L E Q eleven eleven Q E C C O zero भी आप इसको कह सकते हैं। थ्री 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 एक्स, ये आपके एक्स हो सकते हैं, ज़ीरो ओ भी कह सकते हैं आप इसको, W I one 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 six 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 D E and seven. So ये आप लोगों के लेटर्स और नंबर्स हैं। ग्रुप नंबर थ्री देख लीजिए आपसे कैसे रेजोनेट करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपको पसंद आया, हेल्पफुल रहा, मुझे आपने ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जाते जाते मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ होती है कि आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.